हेलो स्टूडेंट्स, आज की वीडियो में हम टॉपिक पढ़ेंगे Glasgow Coma Scale. तो इसमें फर्स्ट पॉइंट है, it was first published by Teasdale and Jennet in 1974। जो GCS Scale है इसको सबसे पहले पब्लिश किया था Teasdale and Jennet ने, और कब किया था? 1974 में। अब ये टूल क्यों यूज़ किया जाता है, किस लिए यूज़ किया जाता है? तो this tool is use to assess neurological condition of patient और चेक लॉस ऑफ कॉन्शियसनेस। जो GCS Scale है इसका यूज़ किसी पर्सन की Neurological Condition को एसेस करने में किया जाता है। दूसरा, कॉन्शियसनेस के लेवल को एसेस करने में इसका यूज़ किया जाता है। ओके, अब इसकी बात करें स्कोर की, तो इसमें जो स्कोर होता है GCS Scale का वो रहता है 3 से 15 के बीच में, यानी 3 टू 15। यहाँ पे मिनिमम 0 नहीं होता है, मिनिमम स्कोर होता है 3 और मैक्सिमम स्कोर होता है 15। ओके, तो GCS score, sorry GCS scale का जो स्कोर है वो कितना रहता है? थ्री से थ्री से 15 के बीच में। ओके, अब जो बात करें जो ये स्कोर है वो किस बेस पे मतलब इस पे एसेस किया जाता है, तो यहाँ पे 3 रिस्पॉन्स प्रेजेंट होते हैं। उन 3 रिस्पॉन्स के बेस पे एक पर्सन की कंडीशन को एसेस किया जाता है। तो यहाँ पे 3 रिस्पॉन्स है जिसको शॉर्ट में मैंने बना दिया ई वी एम। ठीक है, ई से तो हुआ Eye Response, we से हुआ Verbal Response और एम से हुआ Motor Response. ओके, तो यहाँ पे 3 रिस्पॉन्स होते हैं जिसके बेस पे एक पर्सन की Neurological Condition को एसेस किया जाता है। अब इसके स्कोर की बात करें तो मिनिमम स्कोर हो गया यहाँ पे Eye Response का हो गया 1, वर्बल का 1 और मोटार का 1, तो मिला टोटल कितना हुआ 3। तो मिनिमम कितना होता है 3। मैक्सिमम स्कोर की बात करें तो Eye Response का जो मैक्सिमम स्कोर है वो है 4, वर्बल का है 5 और मोटार रिस्पॉन्स का है 6, तो टोटल कितना हुआ 15। ओके, सो इस तरह से ये जो 3 रिस्पॉन्स है, eye response, verbal response and motor response, इसके बेस पे एक पर्सन की Neurological Condition को एसेस किया जाता है। और इसमें जो स्कोर की बात करें तो कितना होता है 3 से 15 के बीच में, मिनिमम 3 और मैक्सिमम 15। ओके, सो अब बात करते हैं इसमें फर्स्ट वन जो है Eye Response. तो जो ऐसा मैंने आपको बताया Eye Response में मैक्सिमम स्कोर कितना होता है 4 होता है, तो यहाँ पे पॉइंट्स भी कितना आएंगे 4 आएंगे। ओके, सो इसके लिए एक Mnemonic है ई एस पी एन, इसको याद करने के लिए ई एस पी एन एक स्पोर्ट चैनल है। तो यहाँ पे जो ई, ई एस पी एन की बात करें तो फर्स्ट वन है ई, तो ई से आएगा आई ओपनिंग स्पॉन्टेनियसली। ठीक है, अब जैसे पर्सन का अपन जो एसेस कर रहे हैं, किसी पर्सन को ऑब्जर्व कर रहे हैं GCS Scale के बेस पे, तो अगर वो पर्सन Eye Response में अपनी आंखें स्पॉन्टेनियसली ओपन रख रखा है, नॉर्मल जैसे अपन ओपन रखते हैं वैसे ओपन है उसकी आईज, तो उसको स्कोर देंगे 4, ठीक है। अगर दूसरा अपन बात करें एस से, अगर पर्सन जो है वो साउंड पे Eye Response दे रहा है, अगर हम उसको पुकार रहे हैं, उसका नाम ले रहे हैं, उसको आवाज़ दे रहे हैं, तो उस पे अगर वो Eye Response दे रहा है, ठीक है, तो स्कोर कितना होगा, 3। थर्ड वन है पी, तो पी से होगा पेन। अगर किसी पर्सन जो है, ठीक है, उसको अगर अपन किसी पार्टिकुलर एरिया में किसी तरह का पिंच कर रहे हैं, किसी तरह का पेन स्टिमुलाई दे रहे हैं, ठीक है, और अगर वो पेन स्टिमुलाई पे अगर रिस्पॉन्स दे रहा है, ठीक है, आई, आई ओपन कर रहा है, तो उस पे स्कोर देंगे 2, ठीक है। और लास्ट वन है एन से नो रिस्पॉन्स, अब वो बिल्कुल भी Eye Response नहीं दे रहा है किसी भी चीज़ करने पे, अगर उसको अपन आवाज़ भी दे रहे हैं तो रिस्पॉन्स नहीं दे रहा है, पेन दे रहे हैं, स्टिमुलाई दे रहे हैं तो भी रिस्पॉन्स नहीं दे रहा है, ठीक है, बिल्कुल रिस्पॉन्स नहीं दे रहा है, तो उसका स्कोर होगा 1। ओके, सो ये फर्स्ट वन हो गया Eye Response, जिसमें 4 होते हैं, आई ओपनिंग स्पॉन्टेनियसली तो 4 होगा, साउंड पे अगर रिस्पॉन्स दे रहा है तो 3 होगा, पेन पे दे रहा है रिस्पॉन्स तो 2 होगा, और कोई भी रिस्पॉन्स नहीं दे रहा है तो 1 स्कोर होगा। ओके, तो ये हो गया Eye Response का। अब सेकंड वन है इसके बाद Verbal Response. तो Verbal Response के लिए यहाँ पे Mnemonic है आवर कंट्री विन। तो इससे कैसे Mnemonic से आप याद करोगे, तो जैसा मैंने आपको बताया इसमें 5 स्कोर हैं, ठीक है। Eye Response में कितने थे, 4 स्कोर था मैक्सिमम, मोटार सॉरी, ठीक है। सेकंड वन जो है Verbal Response, इसमें कितना स्कोर है मैक्सिमम 5। तो अब इसमें बात करें फर्स्ट वन, तो यहाँ अवर जो फर्स्ट था उससे ओ आ रहा है, यहाँ पे ओ लेंगे हम यहाँ पे, तो ओ से होगा ओरिएंटेड। अब कोई पर्सन जो है वर्बली पूरा रिस्पॉन्स दे रहा है, हम उससे पूछ रहे हैं कि आपको पता है आप कहाँ पे प्रेजेंट है, आप क्या कर रहे हैं, ठीक है, और अगर वो सारी चीज़ें नॉर्मली बता रहा है कि अभी मैं हॉस्पिटल में प्रेजेंट हूँ, मैं यहाँ पे एडमिट हूँ, मेरे को ये प्रॉब्लम हुई है, अभी दिन का ये टाइम हो रहा है, अगर वो सारी चीज़ें बता रहा है, ओरिएंटेड है, ठीक है, तो स्कोर कितना होगा, 5 होगा। सेकंड वन है कंट्री के जो सी है इससे करेंगे तो यहाँ पे होगा कंफ्यूज। अगर पर्सन थोड़ा कंफ्यूज है, हम उससे पूछ रहे हैं कि आप बता सकते हैं कि आप अभी कहाँ हैं, अभी दिन का क्या टाइम हो रहा है, तो वो थोड़ा कंफ्यूज है, वो बोल रहा है कि मुझे शायद पता नहीं है कि मैं कहाँ हूँ, ठीक है, I don't know, maybe at hotel, मैं होटल में हो सकता हूँ, शायद अभी शाम हो रही है, ऐसे कंफ्यूज है वो, ठीक है, तो स्कोर कितना होगा, 4 होगा। नेक्स्ट वन है डब्लू से यहाँ पे होगा वर्ड्स इनएप्रोप्रिएट। अगर हम किसी उस पर्सन से कोई बात पूछ रहे हैं, ठीक है, और अगर वो उसका जवाब इनएप्रोप्रिएट वर्ड्स में दे रहा है, जैसे हम उसे पूछ रहे हैं कि आप अभी कहाँ पे हैं, तो वो बोल रहा है कि क्रिकेट, घर, काम, कुछ अलग ही वर्ड्स, इनअप्रोप्रिएट वर्ड्स यूज़ कर रहा है, ठीक है, ऐसे वर्ड्स जो यूज़ कर रहा है जो उसे रिलेटेड नहीं है हमारे क्वेश्चन के, तो स्कोर क्या होगा, थ्री। ओके, और नेक्स्ट है आई, आई से क्या होगा, इनकॉम्प्रिहेंसिबल वर्ड्स, यानी हम जब पर्सन से कुछ पूछ रहे हैं तो वो बिल्कुल ही सही से जवाब नहीं दे रहा है, यानी कुछ ऐसे वर्ड्स यूज़ कर रहा है लाइक हाँ, ऐसे, मतलब इनकॉम्प्रिहेंसिबल अगर वर्ड्स यूज़ कर रहा है तो स्कोर होगा यहाँ पे दो। ओके, और लास्ट वन है एन से नो रिस्पॉन्स, अगर कोई भी रिस्पॉन्स नहीं दे रहा है हमारी बात का, हमारे क्वेश्चंस का, ठीक है, तो स्कोर क्या होगा, एक। सो आपको ये समझ में आ गया। नेक्स्ट वन जो Verbal Response था, इसमें पाँच स्कोर होते हैं और वो पाँच स्कोर ये होते हैं, ठीक है, और इसका जो Mnemonic है वो है आवर कंट्री विन। ओके, अब लास्ट वन है इसके बाद Motor Response. Motor Response की बात करें तो इसमें मैक्सिमम स्कोर कितना था, छः, तो यहाँ पे छः पॉइंट है। तो इसका जो Mnemonic है वो है can't live without fence. Okay, so अब इसकी जो बात करें तो इसमें फर्स्ट पॉइंट है कांट से सी लेंगे, इससे हो जाएगा कमांड्स। अब जैसे यहाँ पे जो Motor Response है, इसमें कैसे रिस्पॉन्स होगा कि हम उस पर्सन को बोल रहे हैं जिसकी हम कंडीशन एसेस कर रहे हैं कि आप अपना हाथ ऊपर करें, अपने सिर को टर्न करें, ठीक है। तो अगर वो हमारे कमांड्स को ओबे कर रहा है, मान रहा है, हमने बोला उसका हाथ ऊपर करो तो हाथ ऊपर कर रहा है अपना, ठीक है, नॉर्मली हमारे कमांड ओबे कर रहा है, तो स्कोर कितना होगा, छः। नेक्स्ट वन है लीव में जो एल है, इससे होगा लोकलाइज टू पेन। अगर पर्सन को हम कहीं पार्टिकुलर एरिया में पेन स्टिमुलाई दे रहे हैं, जैसे हाथ पे पेन स्टिमुलाई दिया, पिंच किया, तो बता रहा है कि मुझे यहाँ पे पेन हो रहा है, ठीक है, तो इसका मतलब क्या है, वो लोकलाइज है उस पेन के लिए, तो स्कोर कितना होगा, पाँच। नेक्स्ट वन है विदाउट, विदाउट के डब्लू से होगा विड्रॉल टू पेन, ठीक है। अगर हम किसी उस पर्सन को कहीं पे पेन स्टिमुलाई दे रहे हैं, लाइक अगर उसके पैर में, ठीक है, पेन स्टिमुलाई दे रहे हैं, तो अपना पैर को दूर कर रहा है, हटा रहा है, ठीक है, विड्रॉल कर रहा है अपने पैर को पेन से, तो उसके लिए स्कोर होगा चार, ठीक है। नेक्स्ट वन है फ्लेक्शन, एफ से होगा फ्लेक्शन एबनॉर्मली। अगर उस पर्सन को हम पेन स्टिमुलाई दे रहे हैं तो वो अपने हाथ को या पैर को एबनॉर्मली फ्लेक्स कर रहा है, तो स्कोर होगा तीन। नेक्स्ट वन है ए, ए से होगा एबनॉर्मल एक्सटेंशन। अगर पेन स्टिमुलाई देने पर अगर वो पर्सन अपने पैर को या किसी भी बॉडी पार्ट को एबनॉर्मली एक्सटेंड कर रहा है, अपनी बॉडी को एबनॉर्मली एक्सटेंड कर रहा है, ठीक है, मोड़ रहा है, तो स्कोर होगा दो।
और कोई भी रिस्पॉन्स नहीं दे रहा है तो लास्ट में स्कोर होगा एक। ओके, सो ये बात हो गई मोटर रिस्पॉन्स की, जिसमें छः स्कोर होते हैं और छः पॉइंट्स होते हैं। तो यहाँ पे मैंने आपको जिस तरह से बताया कि जो ये तीन स्कोर होते हैं E V M, eye response, verbal response and motor response, इसके बेस पे एक पर्सन की Neurological Condition एसेस की जाती है। और इसमें जो स्कोर होता है वो कितना होता है, तीन से पंद्रह के बीच में होता है। ओके, और पर्सन को जब हम ऑब्जर्व करते हैं तो उससे जो भी रिस्पॉन्स होते हैं उनके बेस पे यहाँ पे स्कोर दिया जाता है। ठीक है, तो अगर पंद्रह स्कोर आ रहा है, चौदह पंद्रह इतना आ रहा है तो पर्सन की Neurological Condition कैसी अच्छी है। आठ आ रहा है तो मतलब मिडिल में है, और बिल्कुल ही लो आ रहा है तो इसका मतलब प्रॉब्लम की बात है। ओके, सो ये टॉपिक कंप्लीट हो गया। अगर आपको इसमें कोई भी प्रॉब्लम हो तो आप कमेंट करके पूछ लीजिए। Thank you.